नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Ayurveda for you में। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं गर्भावस्था के चौंतीसवें सप्ताह के बारे में। pregnancy का चौंतीसवां सप्ताह मानसिक और शारीरिक रूप से आपके लिए थकाऊ होगा। इस समय आप pregnancy के लक्षणों की वजह से बहुत परेशान रहेंगी। अब आपको ज़्यादा से ज़्यादा आराम करने की ज़रूरत है। अपनी pregnancy के चौंतीसवें सप्ताह में बढ़ते वजन से, हाई बीपी और अनिद्रा जैसी समस्याओं से आप थक चुकी होंगी। आपकी डिलीवरी की तारीख भी अब नज़दीक आ रही है, इसीलिए आप अधिक से अधिक आराम करें। इस सप्ताह के लक्षण भी पिछले सप्ताह जैसे होंगे। इस समय महिला में बहुत से बदलाव आते हैं। शिशु के बढ़ने के कारण पेट के आसपास का वजन बढ़ जाएगा। फ्लूइड रिटेंशन की वजह से भी आप मोटी लग सकती हैं। ऐसे में ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। माँ और शिशु के लिए हाइड्रेटेड रहना बहुत ज़रूरी है। शिशु के बढ़ने के साथ आपके गर्भाशय में एमनियोटिक फ्लूइड का स्तर बढ़ने लगेगा। इस समय बच्चे का विकास। इस समय आपके गर्भ में पल रहा बच्चा लगभग सतारह इंच लंबा होगा और वजन लगभग सवा दो किलो के आसपास होगा। इसकी यह लंबाई जन्म के समय भी लगभग इतनी ही रहेगी। इस समय आपके कुछ समस्याएं भी बनी रहेगी, जैसे कि कब्ज और गैस। आपको कब्ज और गैस की समस्या रहेगी, पीठ में दर्द होगा, पैरों में ऐंठन भी रहेगी। कभी-कभी अतिरिक्त वजन की वजह से आपको कूल्हों से किसी एक पैर तक तेज दर्द हो सकता है। यह साइटिका का दर्द है। इससे बचने के लिए ज़्यादा देर खड़े ना रहें। जरूरी हो तो डॉक्टर से संपर्क करें। अनिद्रा के हालात भी रह सकते हैं। बीपी बीपी हाई रहने की वजह से चक्कर आ सकते हैं। नाक बंद रह सकता है। नाक या मसूड़ों से कभी-कभी खून आ सकता है। चेहरे पर धब्बे या झाई की समस्या हो सकती है। नकली लेबर पेन, इसे डॉक्टरी भाषा में ब्रेक्सटन हिक्स कॉन्ट्रैक्शन भी कहते हैं। इनके होने का मतलब है कि आपका शरीर डिलीवरी की रिहर्सल कर रहा है। इस दौरान आपके गर्भाशय के ऊपरी हिस्से से संकुचन शुरू होकर नीचे की ओर बढ़ता है। ये 15 से 30 सेकंड तक रहते हैं, कभी-कभी इससे ज़्यादा भी। ऐसी स्थिति में आपको अपनी पोजीशन बदल लेनी चाहिए। मतलब अगर बैठी हैं तो खड़े हो जाइए या कुछ कदम चलने लगिए, ये रुक जाएंगे। अगर ये ना रुके और समय के साथ बढ़ते जाएं तो समझ लीजिए आपके लेबर पेन की शुरुआत हो चुकी है। डॉक्टर से संपर्क करें। वजाइनल डिस्चार्ज, इस समय वजाइना से गाढ़ा पदार्थ निकलता है।
यह आपको इन्फेक्शन से बचाने के लिए है। लेकिन अगर इसकी जगह पानी जैसा तरल निकलने लगे तो समझ जाइए कि डिलीवरी की प्रक्रिया शुरू हो गई है। ऐसी स्थिति में बिना घबराए आप डॉक्टर से संपर्क करें। सीने में जलन गर्भाशय के बढ़ने पर पेट और अंदरूनी अंगों पर दबाव पड़ता है, जिससे अपच और सीने में जलन हो सकती है। मसालेदार खाना खाते समय इस बात का ध्यान रखें कि इससे सीने में जलन ना हो। इन चीज़ों से जितना हो सके दूर रहें, थोड़ा खाएं। इस समय आप डिलीवरी की प्रक्रिया के बारे में जानने की कोशिश करें और खुद को उसके लिए तैयार करें। डिलीवरी के समय आने वाले किसी भी तरह की जटिलता के लिए आप अपने आप को तैयार करें। Group B streptococcus screening test करवा लें। योग और मेडिटेशन जरूर करें ताकि आप और आपका बच्चा दोनों स्वस्थ रहें। योग से डिलीवरी में भी मदद मिलेगी। तो दोस्तों, यह थी गर्भावस्था के चौंतीसवें हफ्ते के बारे में जानकारी। दोस्तों, अगर आपका इसके बारे में कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। Thanks for watching.